हलो प्रेंट, स्वागत आपका सिव टेक स्मार्ट में प्रिवियस वीडियो में मैंने एच्पी के लेटेस्ट आई 312 जेनरेशन ओल इन वन पीसी का रिवी किया था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे उसका लेंक मिल जाएगा और आज आपके लिए लेकिया हैं 12 जेनरेशन आई 5 ओल इन वन पीसी तो करते हैं इस बड़े से बॉक्स को ओपन और देखते हैं इसकी क्वालिटी एंड और ओल परफॉर्मेंस कैसे देखने को मिलती है जिसका मोडल है 27CB1456IN है तो ओपीस एंड कन्विनियन्ट यूजर्स के लिए कभी हेलफुल वीडियो रहने वाला है तो चलिए दोस्तों वीडियो इस्टार्ट करते हैं बोक्स कॉंटेंट की बात करें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हूँ क्यूक सेटप गाइड और एक प्रिमियम क्वालिटी की पाउर कोड और फ्रेंड्स वही HP के लेप्टॉप की तरह 65 वोट का AC पाउर एडप्टर और फ्रेंड्स आप देख सकते हो प्रिमियम क्वालिटी की कीबोर्ड एंड माउस और ये बैटरीज दी हुई है और ये USB कनेक्टर ये काफी इंपोर्टेंट है बाकी कीबोर्ड और माउस को आगे खावर करेंगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस All-in-one की अगर मैं सुन्दरता की बात करूँ तो इस टेरी वाइट कलर के साथ ही आता है और पर्सनली मुझे ये कलर काफी अच्छा लगा और अगर मैं इसकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो डिजाइन भी काफी शांदार देखने को मिल रही है और बिल्ड क्वालिटी काफी ओसम दी हुई है जैसे कि आप देख पारों इसके टेबल टॉप जो ही स्टेंड दिया हुआ है वो एलमुनियम बिल्ड से बना हुआ है और वो भी काफी प्रिमियम लग रहा है और और अल डिजाइन मुझे तो काफी अच्छे लगी और यह जो साइस दी हुई है यह है 27 इंच इसी के साथ इस All-In-One PC के पोर्ट पे भी एंगनाज डाल लेते हैं तो इस स्टाटिंग में मिलता है शिक्योर्टी स्लोट है और थर्ड पाटी लोगों भी देखने को मिल जाता होई और बॉटम में एर्मेंट्स दिये होए और उपर कीतरब एहर एक्जोस्ट देखने को मिल जाता है और फ्रेंस बैक पैनल में ह Сब्स की कोपी पौडिटी बरांटिंग देखने अच्छी देखने को मिल जाए यह अगर आपको webcam को डाउन करना है तो और जैसा कि आप देख सकते हो फ्रंट है और टेबल टॉप जो इस्टेंड है मुझे तो यहार इस्टेंड की क्वालिटी और आगे की तरफ जो ग्रिल दी हो यह इसकी क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी और फ्रेंड्स आप इसे ओल इनवन पीसी को यहां तक टिल्ट कर सकते हो जैसा कि आप देख सकते हो इसी के साथ इस ओल इनवन पीसी के स्पेस्पिक किसान आपको बता देता हूं तो सब सब पहले सीप्यू की बात करूं तो इंटेल को राइफ फाइव ट्वेल 500 MHz की सिंगल चैनल की रेम देखने को मिल जाती है और आप इसमें मैक्जिममम 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हो इस टोरेज हाइप्रेडी स्टोरेज दिया हो है तो फ्रेंट्स हाइप्रेडी स्टोरेज देखने को मिल जाएगा कनेक्टवेटी वाइफ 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 और ब्लुटूथ 4.2 दिया हुआ है और फ्रेंट्स यहां सबसे बड़ा ड्रोबैक देखने को मिल रहा है आई 5 वेरेंट में इंटेल यूसडी ग्राफि तो सब से बहले सिने 2523 ने सिंगल कोर स्कोर दिया है 1494 और फेंटिकवर इसकोर 5744 वहीं iç on फ्रेंट्स फाइब ने सिंगल कोर स्कोर दिया है 1573 मल्टिकोर स्कोर है 4749 और फ्रेंट्स यहाँ ओपन जियल स्कोर देख सकते हो 11261 है क्या ही शांदार स्कोर देखने को मिद रहे हैं वहीं PC Mark 10 ने स्कोर दिया है around 5000 के आसपास है आपको भी पता है फ्रेंट्स PC Mark 10 के अगर 5000 क के आसपास इसकोर आते हैं तो CPU काफी अच्छी performance प्रवाइड कर वाता है तो फ्रेंट्स आप भी काफी ज्यादा excited होंगे इस all-in-one की डिस्पले को जानने के लिए तो इसमें लगी हुई है 27 इंच की 1080p IPS anti-glate डिस्पले आप लोगों ने सही सुना और all video quality आप देख सकते ह क्या ही quality देखने को मिल रही है और 250 nits की brightness है और 72% anti-a से color gamut देखने को मिल रहा है तो फ्रेंट्स आप इसमें photoshop, editing, color grading से related सारे आप task आसानी से कर पाओगे क्योंकि आपको भी पता है कि एक IPS डिस्पले काफी natural color प्रवाइड करवाती है और all display की quality काफी awesome देखने को मिल जात है तो फ्रेंट्स उसी से एमपटेज के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर लेफ्टों में टेस्ट कराता हूं तो देखते हैं आज all-in-one PC में i5 वेरेंट है तो कितना टाइम लगता है तो जैसा कि आपने देखा 1 minute 40 second में वीडियो रेंडर हो चुका है और जब मैंने इस AIO को बूट करवाया तो only 11 second में ही बूट हो गया था तो फ्रेंट्स यह थो थी इस PC की बेंचमार्क और पर्फोर्मेंस की बाद तो सबसे मैंन करते हैं गेमिंग पर्फोर्मेंस की बाद क्योंकि यार जब तक गेम प्ले ना हो तब तक CPU हो, desktop हो और या all-in-one ही क्यों ना हो एक्चमार्क पर्फोर्मेंस की बारे में बताना बहुत मुश्किल हो जाता है तो सबसे बिले मैं इस पर प्ले करने जा रहा हूँ GTA 5 पे HD resolution के जाहते तो देखते हैं केसी फ्रेंट देखने को मिलती है तो जैसा कि आप देख पा रहे हो 50-60 fps की फ्रेंट मिल रही है इंटेल यूस्डी ग्राफिक्स काड के साथ है सीप्यू टेमपरेजर मिनीमल से है रेम अप्रोक 7GB के आसपास यूज आ रही है और नेक्स्ट गेम मैंने प्ले किया है इस पैक्स ओप दा लाइन है देखते हैं इसमें कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है और बाइन प्रेखने के सब्सक्राइब तो जैसे आप देख पा रहे हो 50 fps की फ्रेम रेट मिल रही है और लास्ट में ने एक और गेम प्ले किया है nfs जो कि एक रेसिंग गेम है फूल एश्डी रेजुलेशन के साथ है तो फ्रेंड्स 40 fps की फ्रेम रेट आ रही है तो ओर ओल आप इससे ओल इन वन पीसी में नॉर्मल गेमिंग भी कर सकते हो तो कोई प्रोब्लम देखने को नहीं मिलेगी और फ्रेंड्स इस AIO के साथ जो कीबोर्ड और माउस दिया हुआ है वह HP का 710 वाइलेस कीबोर्ड माउस देखने को मिल रहा है और फ्रेंड्स काफी कॉम्पेक्ट साइज गाया है लेकिन बिल्ड क्वालिटी काफी ओसम देखने को मिल जाते हैं और कीबोर्ड की क्वालिटी काफी अच्छी है इसके साथ अगर मैं इसके माउस की क्वालिटी की बात करूँ तो काफी लाइटवेट माउस है और फ्रेंड्स यहां नीचे की तरफ HP की ब्रेंडिंग की गई है और जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा स्क्रोल भी काफी अच्छा है और आप देख सकते हो इसका रैस्पॉंस साइम भी काफी शांदार देखने को मिल रहा है और और कीबोर्ड और माउस की क्वालिटी काफी ओसम मिल रही है और इस PC की अगर मैं प्रैजिंग की बात करूँ तो अभी है में जॉन पे 67,000 की आज अगर आप ऐसा ही एक all-in-one PC buy करने के सोच रहे हो वायर का कोई जंजट नीची है सब कुछ एक ही डिस्पले में आपको देखने को मिले तो आप इसके लिए जा सकते हो क्योंकि 65,000 की बजट में best value for money ये PC आ रहा है और फ्रेंट्स वीडियो के लाश्ट में अगर आप मेरा पर्सनल सजेशन लेना चाते हो और अगर आप ऐसा ही all-in-one PC buy करने की सोच रहे हो तो HP में 24 इंच का all-in-one PC buy मत करना क्योंकि 27 इंच में और 24 इंच में only 3 से 4 आउजिंट का डिफ्रेंस ही देखने को मिलेगा 24 इंच का all-in-one PC देख रहे हो उसमें VA पेनल है HD webcam दिया हुआ है और फ्रेंस 27 इंच में IPS डिस्पले और Full HD webcam देखने को मिल जाएगा तो मेरा पर्सनल सजेशन यह है कि आप थोड़े से पैसे और इंक्रीज करके 27 इंच का all-in-one PC buy कर सकते हो best buy link आपको description में मिल जाएगा तो फ्रेंस यही था इस all-in-one PC का overall review अगर आपको यह buy करना है तो best buy link description में मिली जाएगा और इस all-in-one PC से related आपका कोई भी क्यूशन कोई भी क्यूरी हो तो मुझे comments box में जरूर comments करके बताना और आप suggest भी करना कि आपको और next video कौन से topic में चाहिए मैं मिलता हूँ आपको next video में तब तक के लिए जैहिन वन्दे मातरम आपकोई गी करता है गी कर सकता है आपकोई Ismaa Z hai You You झाल